नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है techmoodly चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिस्टम ऑनर के बारे में। System analysis and design tutorial में ये हमारा आठवां वीडियो है और इस वीडियो में हम जानेंगे सिस्टम ऑनर। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने आपको एक्सप्लेन किया था कि system Stakeholders कौन-कौन से होते हैं और सिस्टम ऑनर भी एक तरह का Stakeholder होता है सिस्टम के अंदर। तो बिना देर के अपने समझते हैं। So what does it mean by system owner? Of course, so system owner का मतलब क्या होता है पहले हमें वो समझना है। तो यहाँ एक एग्जाम्पल है, राइट। तो यहाँ आप देख सकते हैं आर्किटेक्ट, कोई भी मकान बनता है तो सबसे पहले आर्किटेक्ट आता है जो एक ब्लूप्रिंट तैयार करता है। उस ब्लूप्रिंट को देख के कंस्ट्रक्शन क्रू, उसमें सारे इंजीनियर्स और वर्कर्स सब आ गए। तो मैंने यहाँ पे क्रू रखा है क्योंकि वो एक थोड़ा अच्छा लगता है, रिस्पेक्टफुल लगता है। ऐसे वर्कर बोल देना किसी को हर्ट भी कर सकता है। तो कंस्ट्रक्शन क्रू क्या करता है, कंस्ट्रक्ट करता है बिल्डिंग थ्रू मशीन्स या पार्शियली मशीन्स का यूज़ करके, लेकिन ऑफकोर्स कंस्ट्रक्ट करता है। जब बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होती है उसके बाद वो किसको डिलीवर होती है, ऑनर को। अच्छा, यहाँ भी एक चीज़ देखिएगा कि ऑनर ही वो है जो उस बिल्डिंग को यूज़ कर रहा है और ऑनर ही है जो उस आर्किटेक्ट के पास गया होगा अपने रिक्वायरमेंट को लेके कि मुझे ऐसा घर चाहिए। आर्किटेक्ट ने उस पर ब्लूप्रिंट रेडी किया होगा, फिर कंस्ट्रक्शन क्रू ने कंस्ट्रक्शन किया होगा और घर ऑनर को दिया होगा, राइट। तो वो मेन क्या है, ऑनर है। ऑनर ही वो है जिसको वो सिस्टम चाहिए और ऑनर ही है जो वो सिस्टम रिक्वेस्ट करता है। तो इनिशिएट भी ऑनर कर रहा है, कंप्लीशन के बाद भी ऑनर को मिलता है। कई केसेस में ऑनर यूज़र भी हो सकता है, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा क्योंकि जब वो सिस्टम को यूज़ करेगा तो वो सिस्टम यूज़र में आएगा, लेकिन सिस्टम को इनिशिएट करना सिस्टम ऑनर। और कई बार ये डिफरेंट भी होते हैं, जैसे एक कंपनी एक प्रोडक्ट बनाती है तो कंपनी उसकी ऑनर हो गई, लेकिन प्रोडक्ट यूज़ तो किसी यूज़र के द्वारा होगा। तो इन चीज़ों को बस लॉजिकली समझना है, राइट। तो ऑनर यूज़र हो सकता है, ऑनर भी हो सकता है, या फिर हो सकता है कि system user system owner different different हो, ठीक है। पर सिस्टम ऑनर ही सिस्टम को बनाने का इनिशिएशन करता है, यूज़र उसको यूज़ करता है, ओके। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आर्किटेक्ट है, कंस्ट्रक्शन क्रू है, ऑनर है, ये सब Stakeholder के पार्ट है, system Stakeholder. तो मैंने बस ये आपको जनरल एग्जाम्पल से समझाया है, आई होप कि आपको समझ में आया होगा। और सिस्टम ऑनर के जो रोल होते हैं वो एक विजनरी लीडर होते हैं, डिसीजन मेकर होते हैं, Stakeholder कोऑर्डिनेटर होते हैं, रिसोर्स एलोकेटर होते हैं और प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर होते हैं। एक एक करके हम इनके बारे में समझते हैं। सो, यहाँ विजनरी लीडर का मतलब होगा कि सिस्टम ऑनर जो होता है उसके पास क्लियर विजन होता है कि सिस्टम क्या अचीव करेगा।
वो अपने बिजनेस नीड्स को क्लियरली अंडरस्टैंड करते हैं और उनको एक गोल में कन्वर्ट करते हैं ताकि वो सिस्टम बनाया जा सके और वो पॉसिबल हो बनाना, वो रियलिस्टिक गोल होता है, राइट। उसके बाद डिसीजन मेकर, तो ये भी सिस्टम ऑनर ही होता है, क्योंकि देखिए जो इनिशिएट करता है, जो ये आपको कमांड दे रहा है कि आपको एक सिस्टम बिल्ड करना है, वही आपको कमांड देगा ना और वही डिसीजन लेगा, क्योंकि आप तो डिसीजन ले नहीं पाएंगे। पार्शियली आप डिसीजन लेंगे सिर्फ वर्क पर्पज़ के लिए, लेकिन सिस्टम कैसा होना चाहिए, कुछ चेंज करना है, क्या चेंज करना है, ये सब किसका काम होगा, वो सिस्टम ऑनर का। सो डेवलपमेंट प्रोसेस के दौरान बहुत सारे चॉइसेस बनाई जाती हैं और बहुत सारे रिक्वायरमेंट्स क्लियर होते हैं, ठीक है। रिक्वायरमेंट स्टेज पे वो अनक्लियर रहते हैं, लेकिन वाइल डेवलपमेंट कुछ चीज़ें क्लियर होते जाती हैं और ऐसा लगता है कि एक चीज़ दूसरे पे डिपेंडेंट है। तब अगर कोई चेंज करना हो तो वो डिसीजन भी सिस्टम ऑनर लेगा, ओके। चाहे वो फीचर हो, फंक्शनलिटीज़ हो, बजट एलोकेशन हो, ये सब सिस्टम ऑनर इस पे डिसीजन लेता है। स्टेक होल्डर चैम्पियन या स्टेक होल्डर कोऑर्डिनेटर, ये, ये भी सिस्टम ऑनर होता है। और बहुत सारे पीपल होते हैं जो सिस्टम के सक्सेस में इंटरेस्टेड होते हैं, चाहे वो यूजर्स हो, मैनेजर्स हो या अलग-अलग तरह के स्टेक होल्डर्स हो, ये सब सिस्टम के सक्सेस का पार्ट है। लेकिन सिस्टम ऑनर का जो काम होता है वो होता है उनके इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करना और ये इंश्योर करना कि हम सब एक ही पेज पे हैं। मान लीजिए कि सिस्टम ऑनर चाहता है कि ये डेवलप करें और सिस्टम यूज़र है उसको कुछ और यूज़ करना है, तो वो एक पेज पे नहीं हुए। सिस्टम ऑनर को सिस्टम यूज़र का, सिस्टम डिज़ाइनर्स का, सिस्टम बिल्डर्स के और भी अलग-अलग स्टेक होल्डर्स के इंटरेस्ट को हमेशा माइंड में रख के ही सिस्टम इनिशिएट करना होता है। तो वो सब चीज़ों को देख के ही वो डिसीजन लेता है, राइट। सो इसलिए उसको स्टेक होल्डर कोऑर्डिनेटर भी बोलते हैं। उसके बाद जो है रोल वो है रिसोर्स एलोकेटर का। एंड किसी भी सिस्टम को डेवलप करने के लिए ना बहुत सारे रिसोर्सेज चाहिए होते हैं, जैसे कि लोग, समय चाहिए, पैसा चाहिए, right. So people, time and money, ये सब रिसोर्स है किसी भी सिस्टम के लिए। और सिस्टम ऑनर का काम है कि वो मेक श्योर करे कि ये रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और इफेक्टिवली यूज़ हो रहे हैं, ओके, क्योंकि आफ्टर ऑल पैसा वही दे रहा है। And project coordinator, so system owner system का बिगेस्ट एडवोकेट होता है, जो ये बताता है कि सिस्टम क्या करना चाहिए और क्यों ऐसा बनाया जा रहा है, ओके। और उन्हीं का काम है कि प्रोजेक्ट को ऑन ट्रैक रखें, लोगों को मोटिवेटेड रखें और ये इंश्योर करें कि सबको, जितने भी स्टेक होल्डर्स इस सिस्टम में काम कर रहे हैं या पार्ट हैं, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, जिनका जिनका स्टेक है इस सिस्टम के अंदर, वो सब सिस्टम का इंपॉर्टेंस समझें। तो ये है सिस्टम ऑनर का रोल। आई होप कि आपको समझ आया होगा।
अगर कोई भी कन्फ्यूजन है प्लीज़ कमेंट में मुझसे पूछिए। और इन वीडियोस के रिलेटेड मैं फीडबैक फॉर्म भी अपने डिस्क्रिप्शन में अटैच कर रहा हूँ एंड आई होप कि आप उसको फिल करेंगे। अगर आपको कोई भी चीज़ इम्प्रूव करने की सलाह देनी है तो आप वो फीडबैक फॉर्म फिल कर दीजिएगा, मुझे बहुत खुशी होगी। मैं बस आपसे वही चाहता हूँ कि मुझे इम्प्रूव करने का तरीका बताइए, क्योंकि आप ये वीडियोस देख रहे हैं और आपको समझ आ रहा है कि मुझे क्या करना चाहिए जिससे मैं अपने वीडियोस को इम्प्रूव करूँ और आपका टाइम वेस्ट ना हो और मैं भी एक एफिशिएंट ट्यूटर बन सकूँ। Thank you so much for watching.